जैए गनेश फ्रेंड्स, I am from GMHS Study Classes और आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे Standard 12 GACB का Accounts का Chapter No.1 That is Introduction to Partnership तो जैसा कि फ्रेंड्स आप लोग बूक में देख सकते हैं इस Chapter का Board में वेटे जाए 5 Marks का उसमें आपको Section A में 1 Question देखने मिलेगा मतलब MCQ देखने मिलेगा 1 Mark का Section B में एक One Liner देखने मिलेगा 1 Mark का और Section C में एक Short Sums इसका देखने मिलेगा 3 Mark का प्रेंड्स तो हम लोग इसके Short Sums से Begin करते हैं तो आप लोग जैसा कि Textbook में Page No.30 पे देख सकते हैं Question No.3 का First तो हम लोग वो Question आज Solve करेंगे First में हम लोग ग्रीड करते हैं A Partner Withdraws identical amount at the end of each month from the firm At the end of the year, total annual drawings is Rs. 12,000 12% per annum interest is chargeable on drawings Determine the amount of interest on drawings of the year तो इसमें हमको Friends सबसे पहले interest of drawing निकाल देगा है और इसमें आपको X-Men दिख रहा होगा At the end of the each month तो Friends वो end of the each month दिख रहा है तो ऐसे ही हमको 3 terms इस chapter में देखने को मिलेंगे तो वो हम 3 terms आज समझते हैं सबसे पहले एक तो आपको Case दिया होगा Beginning एक आपको Beginning दिया हो सकता है एक Made दिया हो सकता है और एक End दिया हो सकता है तो यह Beginning of the Every Month, Made of the Every Month और हो सकता है End of the Every Month तो Friends यह जब आए तो इसमें 3 terms से Multiply करना होगा जो कि Months के एक Formula होते हैं तो उनसे आपको Multiply करना होगा तभी Interest of Drawings निकलता है तो अगर आपको दिया हो Beginning of the Every Month तो आपको उसको Into करना बढ़ेगा 78 divided by 12 और अगर आपको दिया हो Made of the Every Month तो आपको करना बढ़ेगा 72 divided by 12 और अगर End of the Every Month दिया हो तो आपको करना बढ़ेगा 66 divided by 12 तो आप पूछेंगे के ये Terms कैसा है तो हम लोग वो भी समझेंगे के ये Terms कैसे आए तो आप सबसे पहले दिखें कि हमारा Year स्टार्ट होता है 1470 हम लोग assume करते हैं तो ये Year चलेगा 31, 3, 18 तक 31, 3, 18 तक तो इसमें हमको जो Interest पे करना पड़ेगा वो 12 months का हमको पे करना पड़ेगा 12 months ये इसमें question में दिया है Partner withdraws Identical amount at the end of each month तो वो हर मन्त के Ending में एक एक amount withdraw कर रहा है तो जब उसने first amount withdraw की होगी 1417 को तो उसका उसको interest पूरे 12 months के लिए पे करना पड़ेगा फिर जो ऐसे second amount उसने withdraw की होगी वो की होगी 1517 को 1517 to 31, 3, 18 मतलब इसका उसको 11th month का 11th month का उसको interest इसका पे करना पड़ेगा तो वो हर ऐसे new drawing जो withdraw करेगा उसको उसका interest पे करना पड़ेगा तो 1517 to 31, 3, 18 उसको 11 month ऐसे ही ये case चलता रहेगा 1617 को फिर वो withdraw करेगा उसका interest वो 31, 3, 18 तक बड़ेगा तो यह होगी 10 months फिर 1717 से 2, 31, 3, 18 फिर से वो 9 months का interest पे करेगा फिर ऐसे 1817 से 31, 3, 18 तो यह होगी 8 months फिर होगी 1017 से 231, 3, 18 यह होगी 7 months 110, 17 से 31, 3, 18 यह होगी 6 months 111, 17 से 31, 3, 18 यह होगी 5 months 112, 17 से 31, 3, 18 तक यह होगी 4 months और फिर आएगा 11, 18 से 31, 3, 18 यह होगी 3 months फिर 12, 18 से 31, 3, 18 यह होगी 2 months और फिर लास्ट आएगा 1, 3, 18 से 31, 3, 18 मतलब वो लास्ट मन्थ होगा मार्च का ही मतलब मार्च 18 से उसके एंड पूरे मन्थ का वो 1 मन्थ का पे करेगा इंट्रस्ट तो फ्रेंड्स जब आप इन सब का टोटल करोगे यह सारे months का तो यह आएगा 78 आप लोग जैसे की कर सकते हैं मैं भी करके दिखा दा हूं आप लोगों को 12 प्लस 11 प्लस 10 प्लस 9 प्लस 8 प्लस 7 प्लस 6 प्लस 5 प्लस 4 प्लस 3 प्लस 2 प्लस 1 तो आप जैसा की देख सकते हैं इस friends यह 78 आ चुका है 78 months टोटल और यह पूरा year होता है हमारा 12 month का तो हम लोग इसको divide करेंगे फिर 12 से तो ऐसे ही आप friends यह सारे terms ऐसे निकाल सकते हो आपको अगर mid दिया हुआ है तो same आपको यही करना होगा made के लिए भी ऐसी calculation है वो भी हम लोग करके देख लेते हैं friends तो आप लोग कोई doubt ना रहे made of the month का भी हम लोग करके देखेंगे अगर आपको दिया हो made of every month आपको दिया हो made of every month तो friends अगर आपको term दिया हो made of every month तो हम लोग उसका भी देख लेते हैं एक बार तो इसमें made of the every month में आपको friends सबसे पहले date निकाल दिया हो कि मलब made of the month दिया हुआ है तो 15 date होती है middle में right तो हम लोग first दिखेंगे कि first drawing जो partner करेगा वो करेगा 15.4.17 से 2.31.3.18 year तो end जब ही होता है 31 March को मलब तब तक का लेना ही होगा तो friends इसमें ये April का वो पूरा 15 days का interest पे करेगा मलब वो half month हुआ तो 0.5 plus फिर वो में से लेके March तक मलब 11 months तो वो 11 plus 0.5 मलब 11.5 months का interest वो पे करेगा friends तो ऐसे ही फिर second date आईगी जो वो आईगी 15.5.17 से 31.3.18 ऐसे friends ये चलता जाएगा 15.6.17 से 31.3.18 ये हुए 9.5 months फिर आएगा 15.7.17 से 31.3.18 ये हुए 8.5 months फिर आएगा 15.8.17 से 31.3.18 ये हुए 7.5 months फिर आएगा 15.9.17 से 31.3.18 ये हुए 6.5 months फिर आएगा 15.10.17 से 31.3.18 ये हुए 5.5 months फिर आएगा 15.11.17 से 31.3.18 ये हुए 4.5 months फिर आएगा 15.12.17 से 31.3.18 ये हुए 3.5 months फिर आएगा 15.11.18 से 31.3.18 ये हुए 2.5 months फिर आएगा 15.21.18 से 31.3.18 ये हुए 1.5 months और फिर आएगा 15.3.18 से 31.3.18 मतलब हमको ये 15 days का भी interest पे करना ही बड़ेगा फ्रेंट्स तो इसको आगवा सिर्फ 0.5 months तो आप हम लोग अब इसका total करके देखते हैं 11.5 10.5 9.5 8.5 7.5 6.5 5.5 4.5 3.5 2.5 1.5 और 0.5 तो जैसा कि फ्रेंट्स आप लोग देख सकते हैं ये और ये मेरे कोई mistake हो गई होगी हम लोग एक बार फिर से करके देखते हैं 11.5 plus 10.5 plus 9.5 plus 8.5 plus 7.5 plus 6.5 plus 5.5 plus 4.5 plus 3.5 plus 2.5 plus 1.5 plus 0.5 तो जैसा कि फ्रेंट्स आप लोग ये देख सकते हैं ही इसमें इदर हमारा 72 आ गया है केलसी में तो हम लोग इसमें आएगा 72 अलब होगा 72 by 12 जैसा कि हमने पहले देखा था और ऐसे ही फ्रेंट्स आप लोग अभी end of the month का भी निकाल सकते हैं उसमें first date आएगी 31.4.17 to 31.3.18 तो उसमें होगा 11 month और ऐसे so होगा आप लोग last month होगा जो 31.3 31.2.18 से 31.3.18 तो उसमें आएगा फ्रेंट्स आपका 1 month तो आप लोग ऐसे ही उसका total करेंगे तो उसका आएगा 66 divided by 12 तो फ्रेंट्स ऐसे ही वो हमने आगे team time देखे तो आपको समझ में आगे होंगे कि ये कैसे निकलते हैं तो अब हम लोग हमारा question first begin करते हैं तो जैसा कि हमको दिया हूँ है आपको interest of drawings निकलता हैं सबसे बहले chapter 1 में तो फ्रेंट्स आपको सबसे बहले interest of drawing निकलना हो तो आपको सबसे बहले एक चीज़ मांड में रखनी है कि जबहीं भी interest of drawing निकलना हो तो तो monthly drawing पर निकलता हैं ना कि annual drawing पर तो हमको इस सम में annual drawings दीवे है friends तो 12,000 तो ये 12,000 को हम लोग monthly में convert करेंगे तो हमको 12,000 divided by 12 करना पड़ेगा तो ये 1000 रुपीज मतलब हमारी monthly drawing ये 1000 रुपीज की friends तो हमारा जो भी interest of drawings है वो हमारा monthly drawing पे निकलता है friends तो अब हम लोग इस पे interest of drawings निकलेंगे तो हमको दिया है 1000 अभी हम लोग करेंगे 1000 into interest rate हमको दिया है 12% और into हमने वो term देखा था इसमें end of each month दिया है तो आएगा 66 divided by 12 तो इसका answer अभी हम लोग के LC में करके देख लेते हैं 1000 into 12% into 66 divided by 12 तो friends जैसा कि आप लोग देख सकते हैं 660 रुपीज इसका interest निकलेगा चो interest of drawings पूछा है आप लोग पीछे भी check कर सकते हैं 660 हमारा answer आगे है friends interest of drawings हमको पूछा है तो यह आएगा 660 रुपीज तो friends इसका second sum भी दिखेंगे I hope आपको first sum clear हो गया होगा अब second sum में हमको दिया है Amruta Divya are the partners of a firm their capital ratio is 3 to 2 Amruta is to be paid 8% commission on net profit after deduction of such commission what amount will be receivable by Amruta if the total profit of the year is 96,872 876 तो उनको friends इसमें total profit दिया है firm का जो की है 96,876 रुपीज तो friends आप लोग इसमें देख सकते हैं हमको total profit दिया हो है 96,876 रुपीज का friends और जबी भी आपको total profit दिया हो और after deduction of such commission दिया हो तब commission की formula होगी friends commission is equal to commission is equal to profit into percentage अलब जो आपको percentage दिया हो divide by 100 plus percentage अलब 100 में उसको आपको जो भी percentage दिया हो वो plus भी करना पड़ेगा friends तो इसमें पहले हम लोग commission निकालेंगे तो commission होगा is equal to हमको profit दिया हो है 96,876 रुपीज into percentage हमको दिया हो है 8% और नीचे दिया हो है 100 plus percentage मलब 100 plus 8 हो जाएगा friends तो is equal to हम लोग करेंगे अब हम के LC में करके दिखा दो हम friends 96,876 into 8 divide by 108 तो friends हम लोगो इसका commission मिल जाएगा that 7176 रुपीज तो friends हमको ये तो इसका commission मिला है और हमको question में बूचा है what amount will be received by Amruta if the profit of the year is 96,876 तो हमको सिफ उसका commission नहीं उसको total क्या amount receive होगी ये profit के साथ वो हमको find करना है friends तो ये तो हमको commission मिल गया तो सबसे पहले हम लोग ये जो profit है हमारे पास total firm का profit है 96,876 रुपीज उसमें से हम लोग इसका commission माइनस करते है अलब वो हुआ 7176 रुपीज हम लोग करके देखते है 96,876 माइनस 7176 तो friends ये हुआ total अभी firm का profit उसको commission देने के बाद तो उसको commission देने के बाद 89,700 रुपीज बचे जो कि हम लोगों को partners में distribute करने होंगे पर partners में इसके profit and loss sharing ratio नहीं दिया हुआ है उनका capital ratio दिया है 3 is to 2 और friends आपको याद रखना है कि capital ratio कोई काम का नहीं होता हमको इसमें profit and loss ratio चाहिए होगा तो अगर वो ना दिया है तो वो equal partners है तो friends इसमें हमको जैसा कि profit and loss ratio नहीं दिया है तो वो लोग equal partners है तो वो लोग share करेंगे इसको 1 is to 1 में मलब equally 1 by 2 1 by 2 तो हम लोग इसको सीधे divide by 2 करेंगे तो हमको एक partner का profit मिल चुका है मलब अमरुता का भी 44,850 होगा और दिविया का भी 44,850 होगा तो अमरुता को मिलेगा अमरुता शेयर इस एक्वल टू profit plus commission उसको profit भी मिलेगा उसको profit भी अमरुता शेयर इस एक्वल टू profit plus commission उसको profit भी मिलेगा और उसका commission का share भी मिलेगा तो profit हमने निकाला है उसका एक partner का होगा 44,850 plus commission उसको मिलेगा 7,176 रुपीज तो अभी हम लोग इसका plus करते हैं 7176 is equal to 52026 52,026 रुपीज उसको total amount receive होगी friends तो ऐसे हमने हमारा second sum भी देख लिया है आपको इधर दिख रहा होगा 52,026 रुपीज उसको total मिलेगा commission और profit मिला कर friends तो ऐसे ही I hope second sum भी हम लोग complete करते हैं अभी हम लोग बढ़ते हैं 3rd sum की तरफ तो हम लोग friends 3rd sum दिखेंगे विश में Abhijit and Kunal are partner sharing profit and loss in the proportion of 3 is to 2 is to 4 manager is to be paid 10% commission of profit but after the deduction of such a share the share of Abhijit is equal to 30,000 determine the commission of manager तो friends हम को इसमें सबसे पहले commission निकाल दायो manager को कितना मिलेगा commission निकाल दायो manager का commission of manager is equal to worth और हमको दिया वह after deduction of such a share तो हमने पहले तो देखा था after deduction दिया तो commission निकालते हैं profit into percentage upon 100 plus percentage but friends हमको इसमें profit ही नहीं दिया वह है सिर्फ हमको दिया वह है Abhijit का share तो Abhijit का share हमको दिया वह है 30,000 रूपीज अभिजित share is equal to 30,000 रूपीज और friends हम लोग हमने आगे के sum में देखा था जो भी profit होता है वो profit and loss ratio में distributed total profit तो यह Abhijit का share इतना है तो commission निकालेंगे तो पहले Abhijit के share से हम लोग total profit है जो firm का वो निकाल सकते है friends उसकी भी एक formula है मालब partners share partner share यह partner का share हमको कैसे मिलेगा profit दिया होता है profit हम लोग उसका करते है into उसका share मालब उसके ratio से इसको multiply करते है तब हमको उसका share मिलता है friends तो अभी हमको इधर partner का share दिया है 30,000 is equal to profit नहीं दिया हो है और उसका ratio दिखे आप दिया हो है विश में अभी पार्टनर और इनका ratio 3 to 2 to 4 वालब अभी जित का ratio वो होगा 2 by 9 2 by 9 तो हम लोग इसको करेंगे 2 into 9 तो यह into में तो यह divide में जाके उधर उल्टा हो जाएगा तो इधर होगा profit is equal to profit is equal to 30,000 into 9 by 2 यह उल्टा हो जाएगा तो अभी हम लोग यह करेंगे तो हमको profit मिल जाएगा firm क 30,000 into 9 divided by 2 तो 1,35,000 friends हमको profit मिल चुका है firm का यह firm का profit है friends 1,35,000 रूपीज तो friends हमको यह profit मिल चुका है 1,35,000 रूपीज और इसमें भी दिया हो है के manager को commission देना है 10% पर friends इसमें वो जो after deduction वाली point थी वो applicable नहीं होगी friends क्योंकि यह जो profit हमको मिला है यह इस profit में से already वो amount minus हो चुकी है जो हमने manager को दे दिये पर हमको वो amount पता नहीं कि क्या वो इसमें से deduct हो ही है पहले वो deduct हो चुकी है और अब यह जो share है यह बचाव है जो distribute किया था हमने partners के बीच में तो already जो amount total थी उसमें से वो commission minus हो चुका है फिर यह amount बची जो partners में distribute होई friends तो हम लोग इसका सीधा ही 10% करेंगे तो हमको manager का commission मिल जाएगा friends तो 10% आया है 13,500 रूपीज तो हमको इधर manager का commission मिल गया है manager commission is equal to 13,500 रूपीज और अभी आप अम लोग इसके extra के लिए sum तो इतन ही है पर अभी हम लोग extra भी इसमें करके देखते हैं मलब 1,35,000 आपको profit मिला और आप पहले उसमें manager का commission plus कर दीजे 13,500 तो यह हुए 1,48,500 अब इसमें हम लोग वो applicable करेंगे 10% 10 into 100 plus 10 तो इसमें हम लोग वो applicable करके देखते हैं 10 divided by 110 तो यह friends वही आ रहा है 13,500 इसलिए इसमें वो point applicable नहीं होगी after deduction वाली क्योंकि यह amount है इसमें मलब total जो हमको पहले profit मिला होगा उसमें से manager का commission उसमें deduct किया फिर जो amount बची वो हम लोग partners में distribute करते हैं friends अब समन सकते हो तो 1,35,000 ही हमने distribute की थी already वो manager का commission deducted था तो फिर हम लोग सीधा 10% निकालेंगे तो इसका 10% है 13,500 और यह भी आप लोग देख सकते हैं मैंने इसका add करके वो वाले भी method करके रिखा दी पर यह कुछ काम का नहीं होगा आपको सिफ इदर तक ही करना होगा और same friends इसी type के illustration 1,2,3 है वो आप खुझ से try करके देख सकते हैं friends और उसमें आपको कोई भी query लगे तो आप लोग मुझको कमेंट करके बूच सकते हैं तो friends I hope आपको यह तीनो sums क्लियर हो गए होंगे हम लेक्स वीडियो में इसके आगे के भी समसर सौल करके देखेंगे तो तब तक के लिए friends मिलते हैं गूडबाई जैहिन वंदे मातरा